आज की हमारी कहानी है द अगली ट्री। अगली का मतलब होता है कुरूप, जो दिखने में अच्छा ना लगे, उसको बोलते हैं अगली। तो एक कुरूप पेड़ की कहानी है। In a dense forest, dense का मतलब होता है घना, एक घने जंगल में all tall trees would make fun of. Make fun of इसका मतलब होता है किसी का मजाक बनाना, किसी का मजाक उड़ाना। A bent tree, bent tree का मतलब है झुका हुआ पेड़। वुड, वुड का प्रयोग हम करते हैं किसी रिपीटेड एक्शन को दिखाने के लिए। पास्ट में किसी रिपीटेड एक्शन को दिखाने के लिए वुड का प्रयोग किया जाता है। इसका मतलब हुआ कि एक घने जंगल में सभी लंबे पेड़ एक झुके हुए पेड़ का मजाक उड़ाया करते थे। कॉलिंग इट अगली, उसे कुरूप कहते हुए, यानी कि उस झुके हुए पेड़ को कुरूप कहते हुए उसका मजाक उड़ाया करते थे। द बेंट ट्री, झुका हुआ पेड़ जो था, वंडर्ड, उसे आश्चर्य होता था, वाई, कि क्यों God had not made it like the other trees. उसको इस बात पे आश्चर्य होता था कि ईश्वर ने उसे अन्य पेड़ों की तरह क्यों नहीं बनाया था। एज, एज का प्रयोग किया जाता है बिकॉज के सेंस में, कोई कारण बताने के लिए। Birds never made their nest on it, चूंकि, है ना, चूंकि, क्योंकि, ये सब एज के द्वारा हम बताते हैं कि जो पक्षी थे उन्होंने कभी इस झुके हुए पेड़ के ऊपर घोंसला नहीं बनाया। As birds never made their nest, their यहाँ पे आया पक्षियों के लिए कि पक्षियों ने उनका घोंसला इस झुके हुए पेड़ के ऊपर नहीं बनाया। नॉर, नॉर का मतलब होता है और नहीं, कुड इट गिव, इट आया यहाँ पे झुके हुए पेड़ के लिए, शेड का मतलब है छाया, टू ट्रेवलर्स, और न ही ये झुका हुआ पेड़ यात्रियों को छाया दे सका। वन डे, एक दिन, अ वुड कटर, एक लकड़हारा, लकड़ी काटने वाला, केम टू कट डाउन, देखो कट डाउन अ ट्री, इसका मतलब क्या होता है, पेड़ को काट के नीचे गिरा देना। तो एक दिन क्या हुआ, एक लकड़हारा जो है पेड़ों को, है ना, कुछ पेड़ों को काटने के लिए आया।
सीइंग, सीइंग का मतलब है ये देखकर। द ट्विस्टेड, ट्विस्टेड का मतलब है मुड़ा हुआ। सीइंग द ट्विस्टेड ट्री, मुड़े हुए पेड़ को देखकर, ही थॉट, लकड़हारे ने सोचा, he would not be able to cut long straight logs. देखो लॉग्स का मतलब होता है लकड़ी का जो डंठल होता है ना, जैसे ये गोल गोल लकड़ी का जो डंठल होता है उसको बोलते हैं लॉग। तो मुड़े हुए पेड़ को देखकर लकड़हारे ने सोचा कि he would not be able, वो नहीं बना पाएगा क्या, टू कट लॉन्ग, कि लंबे और सीधे लकड़ी के डंठल इस झुके हुए पेड़ से वो नहीं बना पाएगा। फ्रॉम इट, यानी कि ये जो झुका हुआ पेड़ है अगर इसे काटेंगे तो इसे काटने के बाद इसके लंबे लंबे और सीधे डंठल नहीं मिल पाएंगे। एज, एज का यहाँ पे मतलब है जैसे ही, as he went near the beautiful trees with his axe, अब जैसे ही वह सुंदर पेड़ों के पास गया अपनी कुल्हाड़ी के साथ, द ट्रीज गॉट स्केयर्ड, तो ये जो सीधे सीधे और सुंदर सुंदर पेड़ थे, गॉट स्केयर्ड, ये डर गए। देखो स्केयर्ड का मतलब होता है डर जाना, ये पेड़ जो थे डर गए। इसके बाद क्या हुआ, one by one he cut down all the straight trees, one by one यानी कि एक के बाद एक लकड़हारे ने सारे सीधे पेड़ जो थे वो काट के नीचे गिरा दिए। Who thought of themselves, who यहाँ पे आया है सीधे पेड़ों के लिए, स्ट्रेट ट्रीज के लिए। अब ये जो स्ट्रेट ट्रीज जो थे ना, सीधे जो पेड़ थे, who thought of themselves, ये अपने बारे में ऐसा सोचते थे। क्या सोचते थे? बेटर देन, देन का प्रयोग किया जाता है तुलना करने के लिए। The bent tree, bent tree का मतलब है झुका हुआ पेड़, यानी कि ये सीधे पेड़ जो थे अपने आप को झुके हुए पेड़ की तुलना में बेहतर मानते थे। इन पेड़ों को एक कर, एक के बाद एक करके लकड़हारे ने काट के नीचे गिरा दिया।
द ट्विस्टेड ट्री, जो मुड़ा हुआ पेड़ था, जो झुका हुआ पेड़ था, थैंक्ड गॉड, इस मुड़े हुए पेड़ ने ईश्वर को धन्यवाद दिया। फॉर, किस बात के लिए, ये नॉट गलत है यहाँ पे, फॉर मेकिंग इट, इट यहाँ पे ये जो इट है ना, ये इट आया है इस कुरूप पेड़ के लिए, ट्विस्टेड पेड़ के लिए, बेंट ट्री के लिए। तो फाइनली क्या हुआ, ये जो मुड़ा हुआ पेड़ था इसने ईश्वर को धन्यवाद दिया। किस बात के लिए? For making it the way it was, कि जिस तरह से उसे बनाया गया था, यानी कि जैसा वो था वैसा बनाने के लिए मुड़े हुए पेड़ ने ईश्वर को धन्यवाद दिया। यानी कि मुड़ा हुआ पेड़ बहुत खुश हुआ और उसने कहा कि हे ईश्वर, तूने मुझे जैसा भी बनाया मैं उससे बहुत खुश हूँ और तूने बहुत अच्छा किया, तेरा शुक्रिया। मॉरल क्या है इस कहानी का, क्या संदेश मिलता है इस कहानी से? ये कहानी हमें शिक्षा देती है, we must learn to be content. देखो, कंटेंट का मतलब होता है संतुष्ट, with what God has given us, कि ईश्वर ने क्या हमें दिया है, यानी कि ईश्वर ने जो कुछ भी हमें दिया है उससे हमें संतुष्ट होना सीखना चाहिए। मस्ट मतलब बहुत ज़रूर, जो कुछ भी हमें ईश्वर से मिला है उससे संतुष्ट होना सीखना चाहिए, यानी कि जो भी आपको ईश्वर से मिला है उसमें संतुष्ट रहना चाहिए, कभी शिकायत नहीं करनी चाहिए।